Hello everyone, welcome to teacher education. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज के इस क्लास में हम लोग Algebra के जोड़ और घटाना, मतलब बीजगणितीय जोड़ और घटाना सीखेंगे। पिछली क्लास में हम लोगों ने Algebra के बेसिक चीज़ों को पढ़ा था और उस क्लास में मैंने बताया भी था कि इस चैप्टर में दो क्लास होंगी। पहली क्लास हम लोग पूरा इंट्रोडक्शन और बेसिक चीज़ों को जानेंगे, उसके बाद जोड़ घटाना आदि चीज़ों को सीखेंगे। और पिछले क्लास में हम लोगों ने यह भी जाना था कि चर अचर क्या होते हैं। उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि बीजगणितीय जो सूत्र हैं या इनका प्रयोग व्यवहारिक जीवन में कैसे होता है। उसके बाद इस डायग्राम को हम लोगों ने देखा था। उसके बाद हम लोगों ने सबसे इंपॉर्टेंट था सजाती और विजाती पद, समान और असमान पद क्या होते हैं, इसको पढ़ लिया था। आप में से अगर कोई ऐसा स्टूडेंट हो जिसने इस क्लास को नहीं देखा है तो आप एक बार इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, एक बार आप उस क्लास को देख लें। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास थी। आज की क्लास में हम लोग जो टॉपिक कवर करेंगे वो है, आप यहाँ देख सकते हैं, बीजी व्यंजकों की संक्रिया, और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्लास होगी, तो क्लास को एंड तक देखिएगा। चलिए आज के इस सेशन को शुरू करते हैं। देखिए पॉइंट वन लिखा है यहाँ पे, व्यंजकों को जोड़ना और घटाना, उसको हम लोग सीखेंगे। एक, एक टर्म आप लोगों को आएगा ऊर्ध्वाधरता, इसका मतलब क्या है ऊर्ध्वाधर, और आपको क्षैतिज आएगा। तो इसका मतलब है जैसे अगर कोई संख्या जोड़ी जाती है, मान लीजिए पंद्रह, पच्चीस और दस, जब आपको ऐसे जोड़ी जोड़ने को कहा जाएगा तब आप चाहें तो इसको जब ऐसे जोड़ते हैं तो ये क्षैतिज जोड़ हो गया, आप यहाँ पाँच लिख देंगे, फिर एक और दो तीन हो जाएगा और चार यहाँ पे आप पैंतालीस लिख देंगे, तो इसको क्षैतिज जोड़ कहा जाता है। जब आप इसी को पंद्रह, बीस और दस करके जब ऐसे जोड़ते हैं, जैसे बचपन में हम लोग जोड़ते थे, तो इसको ऊर्ध्वाधर कहा जाता है। ठीक है, तो ये बेसिक चीज़ है। अब हम लोग जानेंगे कि मान लीजिए आपके सामने एक क्वेश्चन आता है और ये क्वेश्चन इस तरीके से है और इसमें आपको Algebra जोड़ और घटाना करना है। तो एक चीज़ का आप सभी लोगों को ध्यान देना होगा, और वो जो कि पिछले क्लास से रिलेटेड है कि सजाती पद जो होंगे, सजाती पद से ही उनका जोड़ होगा, उनका घटाना होगा। इसका अर्थ क्या है उसको समझ लीजिए। एक क्वेश्चन दिया है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, two x z minus three z plus u है और लिखा है x z minus two x का योग लिखिए। योग निम्नलिखित प्रकार से कराइए, करिए। इसमें देखिए जब हमें योग करना होगा तो आप एक पहले ऊपर लिख लेंगे, ये ऊर्ध्वाधर तरीका है, फिर दूसरा जो तरीका होगा वो क्षैतिज तरीका है, इसको भी हम लोग देख लेंगे आसानी से। तो देखिए जोड़ करने के लिए आपको एक चीज का ध्यान देना होगा। यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक्स जेड के नीचे एक्स जेड लिखा है, माइनस यहाँ पे लिखा, जो इक्वेशन है इसको मैं यहाँ पे फिर से लिख दे रहा हूँ, two x z minus three z plus u है, और यहाँ पे आप देख पाएंगे यहाँ पे होगा x z minus two z. इसका अर्थ क्या है, ये एक के नीचे एक लिखा जाएगा, मतलब सजातीय पद जब नीचे रहेगा तभी जोड़ घटाना संभव है। इसका अर्थ क्या है इसको समझ लीजिए। एक अच्छे, एक बेहतरीन एग्जाम्पल से मैं आपको समझा सकता हूँ। ये मान लीजिए हम इसको कुछ मान लेते हैं ऐसा, जब एक्चुअली एक्स वाई जेड जब देखते हैं तो आप लोग कंफ्यूज होते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है। मान लीजिए दो आम यहाँ पे हमने लिख दिया तीन सेब, यू से हम लोग एक अनार, और सिर्फ अनार लिखेंगे तो इसका मतलब एक अनार, मैं एक अनार यहाँ लिख दे रहा हूँ। अब अगर हमें, अगर हमारे पास पाँच आम हैं और उसमें से घटाने को दिया जाएगा दो आम, तभी तो हम लिखेंगे कि तीन आम, मतलब आम से ही आम को घटाया जा सकता है। अगर यहाँ पे लिखा रहे पाँच आम में से आप दो या एक सेब घटाइए तो क्या ये पॉसिबल है? ये आप सोच के हमें बताइए। इसका अर्थ ये हुआ कि जो चीज़ दी गई होगी, जो गुणांक से जुड़ा हुआ जो ये चर है, जो ये चर है, ये चर निर्धारित करेगा। जब आम है तो आम को ही आम से घटाया और जोड़ा जा सकता है। ये सिर्फ जोड़ घटाने में ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, बाकी गुणा भाग का हम लोग आपके सिलेबस में नहीं है तो उस पर हम लोग नहीं जाएंगे। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं किसी क्लास में आपको बता दूंगा डिटेल में। तो इसलिए ये ज़रूरी हो जाता है कि अब अगर यहाँ पे देखिए एक आम घटाना है तो हम आम के नीचे ही आम को लिखेंगे, क्योंकि हम उसी को घटा पाएंगे, बाकी चीज़ों से हम घटा नहीं पाएंगे, वो संभव नहीं होगा। इसलिए जोड़ते समय इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे। जहाँ सिर्फ जैसे एक्स जेड लिखा है तो इसका मतलब एक पहले से अंडरस्टूड होता है, तो ये नहीं कि सर यहाँ पे तो कुछ लिखा नहीं है, तीन कैसे हो गया। अब ये बिल्कुल बेसिक है, आप सभी लोग पढ़े भी होंगे, इसलिए मैं ज़्यादा डिटेल में अब नहीं जा रहा हूँ। अब जोड़ेंगे आप इसको तो देखिए इसके नीचे कुछ नहीं है तो आप प्लस you लिख देंगे। अच्छी चीज़ क्या है, आगे या पीछे कहीं से भी आप इसको जोड़ सकते हैं। यहाँ पे देखिए प्लस का सिंबल आप बना देंगे, यहाँ पे टू एक्स जेड लिखा है, यहाँ पे एक्स जेड है तो एक मान लेंगे तो थ्री एक्स जेड हो जाता है, माइनस फाइव को फाइव। देखिए जो अचर है, जो संख्याएं हैं उनका जोड़ पहले लिख लेंगे, फिर जेड को एज it is उतार लेंगे। ये नहीं कहेंगे कि जेड जेड हो रहा है, ये भी कंफ्यूजन ना हो आपका। जैसे यहाँ पे हमने लिखा, फिर से मैं बता दे रहा हूँ, जैसे पाँच सेब और दो सेब, अगर आपके पास पाँच सेब थे, दो सेब आपने और ले लिया तो सात सेब हुए। सेम वही तरीका है, सेम वही कंसेप्ट है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। ये जो नंबर है आप इसको कुछ भी लिख सकते हैं, इसको मैं आप लोगों को डिटेल में बता चुका हूँ। अब उसी तरीके से अगर क्षैतिज जोड़ने के लिए दिया जाए, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि दो तरीके से जोड़ा घटाया जाता है। स्टार्टिंग में हम लोग क्षैतिज का तो हम लोग बाद में प्रयोग करते हैं, पहले ऊर्ध्वाधर का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जब यहाँ पे ऐसे होगा तो सेम हम लोग वही कंसेप्ट अपनाएंगे। यहाँ पे टू एक्स जेड है तो एक्स जेड से जोड़ लेंगे। जब हम चीज़ों को समझ लेते हैं तब ऐसे आसानी से कर लेते हैं, तो आंसर तो सेम आएगा। आप जो आसान आपको तरीका लगे आप उस तरीके को अपनाएंगे। तो जोड़ तो बहुत आसान होता है, जोड़ अभी हम लोग एक्सरसाइज भी करेंगे तो आप घबराइएगा मत, जितनी भी इसमें यूनिट में एक्सरसाइज दी गई है उसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। इसके बाद अब बात आती है घटाने की। व्यंजकों को एक्सप्रेशंस जो हैं इनको घटाना कैसे जाता है। घटाने में एक चीज़ का ध्यान दिया जाता है, जैसे अभी इस पे आप, जैसे आप लोगों को एक फॉर्मूला याद होना चाहिए कि मल्टीप्लाई का भी फॉर्मूला याद होना चाहिए, क्योंकि वो ज़रूरी हो जाता है। जैसे माइनस, कोई संख्या माइनस में है माइनस टू को मल्टीप्लाई अगर हम माइनस टू से करेंगे तो ये प्लस फोर हो जाएगा। ये आप सभी लोग जानते भी होंगे I hope. अगर माइनस टू का हम मल्टीप्लाई सिर्फ थ्री से करेंगे और जब सिर्फ थ्री लिखते हैं तो वो प्लस में होता है, तब हम इसको माइनस सिक्स लिखेंगे और यही थ्री आगे भी रहेगा और माइनस टू रहेगा तभी भी ये माइनस सिक्स ही होगा। तो ये माइनस का थोड़ा सा कंसेप्ट आप सभी लोगों का क्लियर होना चाहिए कि जब दो माइनस संख्याओं का गुणा होता है तो वो प्लस हो जाता है, एक माइनस होगा तो वो माइनस ही कर देगा, मतलब एक नेगेटिव आदमी किसी से जुड़कर उसको नेगेटिव कर देगा, ऐसे आप समझ सकते हैं व्यवहारिक जीवन से। और प्लस के साथ ऐसा नहीं होता है, थ्री इंटू टू होगा तो सिक्स होगा, जो कि आप तो बहुत पहले जानते हैं इस चीज़ को, ये ध्यान रखेंगे। अब इसका यूज़ क्यों होगा उसको जान लीजिए, और एक और टर्म जान लीजिए। यहाँ पे देखिए, ये मैं अभी बता क्यों रहा हूँ, इसका अभी आप यूज तुरंत समझ जाएंगे। माइनस अगर बाहर लिखा है ब्रैकेट के और अंदर माइनस टू है तो इसका मतलब ये होता है कि इस माइनस का, इस ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लाई होता है, तो इसका मल्टीप्लाई होगा माइनस वन और माइनस टू का, तब ये क्या हो जाएगा प्लस टू या सिर्फ टू लिखते हैं, प्लस हम नहीं लगाते हैं यूजली, तो ये ध्यान रखिएगा। अब इसकी ज़रूरत क्यों है उसको देख लेते हैं। एक इक्वेशन आप लोगों के सामने है, इसको आप देख लीजिए। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है two x minus three y plus z में से x plus two y minus z को घटाने की संक्रिया करिए, ऑपरेशन करिए। संक्रिया का मतलब मैंने आपको बताया था, ऑपरेशन इसमें जो गणित में ये चार प्रमुख संक्रिया हैं, प्लस माइनस मल्टीप्लाई और डिवाइड, जोड़ घटाना गुणा भाग। तो यहाँ पे हमें घटाने की संक्रिया करना है, तो घटाने की संक्रिया के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब हम फिर वही काम करेंगे, अगर हम इसको और घटाते समय स्टार्टिंग में हम इसको ऊर्ध्वाधर तरीके से लिखते हैं तो समझ में भी आ जाएगा। आप सजाती लिखेंगे, जैसे यहाँ पे लिखा है, जो लिखा है मैं एज it is लिख रहा हूँ, ठीक, ठीक है, बस इसको आप लोग ध्यान देखिएगा और सभी लोग इसको नोट भी करते जाएं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक्स हो गया, प्लस टू वाई हो गया और माइनस जेड हो गया। अभी तक ये क्लियर नहीं था कि इसको क्या करना है। अब हमारे पास सिंबल जो आ गया कि देखिए प्लस में कुछ भी चेंज नहीं करना होता, लेकिन जब हम माइनस जैसे यहाँ लगाएंगे, इस माइनस का मतलब हो जाएगा इस पूरी संख्या में इस पहले इस माइनस का मल्टीप्लाई हो जाएगा। कहेंगे इसका मतलब क्या, ये जरूरी इसलिए हो जाता है खासकर इस Algebra में। अब ये संख्या माइनस हो जाएगी, मतलब विपरीत हो जाएगी, ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा। आप कहेंगे क्यों, मान लीजिए माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे प्लस टू वाई से तो ये माइनस टू वाई हो जाएगा ना, ये इसलिए ये माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। अब हम लोग जब इसको सॉल्व करेंगे तो जो नया चिन्ह लिखे हम लोग उसके आधार पर ही जोड़ने वाली प्रक्रिया अपनाएंगे। आप कहेंगे सर ये क्या हो रहा है, इसका मतलब ये हो रहा है अब हमने सिंबल तो चेंज कर लिया, अब जो जैसे है, जैसे मान लीजिए ये जब अंदर आ जाएगा ये माइनस जो कि हमें घटाना था इस इक्वेशन को, तो ये ऐसे हो जाएगा, इसको हम हटा देंगे। अब ये माइनस एक्स हो गया। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो टू एक्स में से एक एक्स घटेगा तो एक एक्स बचेगा। ये समझ में आ गया। अब यहाँ पे माइनस थ्री वाई है और यहाँ पे माइनस टू वाई है, तो माइनस लिख देंगे और इसको फाइव वाई लिख देंगे। आप कहेंगे सर माइनस माइनस, जैसे देखिए मान लीजिए अगर आपके पास पाँच रुपये कर्ज है और किसी से आपने दो रुपये और कर्ज ले लिए तो कितने रुपये कर्ज हो गए, सात रुपये कर्ज में आप चले गए। मल्टीप्लाई नहीं है, ध्यान रखिएगा। इसीलिए बहुत से स्टूडेंट्स को लगता है कि सर माइनस माइनस लिख रहे हैं फिर वही संख्या लिख दे रहे हैं, ऐसा क्या है? तो माइनस इस तरीके से जोड़ा जाता है। यहाँ पे देखिए प्लस जेड और ये जो नया चिन्ह आ गया वो प्लस जेड है, तो हम इसको लिख देंगे प्लस टू जेड। यही वो तरीका है, आसान सा तरीका जिससे कि हम लोग घटाना करते हैं। ये था आपका ऊर्ध्वाधर तरीका। अब हम लोग क्षैतिज तरीका देख लेते हैं, हॉरिजॉन्टल तरीका देख लेते हैं कि इसको कैसे सॉल्व करना है। तो इसको क्षैतिज तरीके से आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। जैसे देखिए टू एक्स है और इसको ऐसे समझा भी जा सकता है कि क्या हो रहा था फाइनली। ये था इक्वेशन आपका, माइनस था x plus two y minus z. अब देखिए ये यहाँ पे माइनस है, अब इस ब्रैकेट को जब हम हटाएंगे तो मुझे इस माइनस का अंदर मल्टीप्लाई करना होगा और जब मल्टीप्लाई करेंगे तो चिन्ह बदल जाएंगे। जैसे देखिए क्या होगा, अब इस इसको अंदर लाएंगे तो माइनस एक्स हो जाएगा। क्यों माइनस हो जाएगा? क्योंकि ऑलरेडी इसमें प्लस था, जब कुछ नहीं लिखा है तो प्लस है। अब ये जो प्लस है वो माइनस में हो जाएगा टू वाई, क्योंकि ये जो माइनस है सिर्फ वन है। अगर यहाँ पे मान लीजिए इस इक्वेशन में माइनस टू और मल्टीप्लाई एक सॉरी ब्रैकेट रहता तब हम टू से करते जाते, लेकिन कुछ नहीं है तो एक है। अब यहाँ पे माइनस है, यह माइनस है तो ये प्लस जेड हो जाएगा। अब इसमें हम सजातीय देखेंगे, जैसे इसको इसको एक साथ सॉल्व करेंगे, इसको इसको एक साथ, जेड और जेड को एक साथ जब सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर ये आ जाएगा। तो ये छोटा सा कंसेप्ट है, इसको ध्यान रखिएगा। माइनस वाले में जो माइनस के बाद ब्रैकेट जब हम हटाएंगे तो अंदर का जो भी इक्वेशन होगा उसके चिन्ह विपरीत हो जाएंगे। ऐसे भी आप कंसेप्ट को याद रख सकते हैं, जो कि आपके लिए एग्जाम टाइम में भी याद रहने वाला कंसेप्ट होगा। अब बात आती है मूल्यांकन प्रश्नों की। इसमें टोटल ग्यारह क्वेश्चंस हैं, इसको बारी-बारी हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले आप यहाँ देख पाएंगे निम्नलिखित व्यंजकों में से सजाती व्यंजक कौन से। सजाती मतलब मैंने आपको बताया था जिनके अचर जो हैं, जैसे आम आम सजाती होंगे, आम और सेब हो गया तो वो विजाती हो जाएंगे। तो सजाती देख लीजिए आप यहाँ पे, ये टू एक्स है, थ्री वाई है, तो ये सजाती नहीं है। ये टू एक्स है और टू वाई है, तो ये सजाती नहीं है। जो मल्टीप्लाई है, जो इसमें वेरिएबल है, चर है, वो कॉमन होना चाहिए, संख्या से मतलब नहीं है। तो option third will be the right answer. फिर एक और क्वेश्चन लिखा है सजाती व्यंजक, यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे टू एक्स क्यूब लिखा है, थ्री एक्स वाई क्यूब लिखा है, तो ये भी नहीं होगा। हमने बताया था कि अगर कोई संख्या टू एक्स स्क्वायर है और टू एक्स है तो ये भी सजाती नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे सिर्फ एक्स है। तो ये ध्यान रखना है कि अगर घात हो तो दोनों जगह सेम घात हो, ये भी एक्स स्क्वायर हो। उसी तरीके से यहाँ देखेंगे इसमें तो ये भी सजातीय नहीं है, ये सभी विजातीय हैं। यहाँ पे आप देखेंगे seven x square y square और जेड है, लेकिन यहाँ पे जेड स्क्वायर नहीं है, वाई को यहाँ पे इसको पीछे लिख दिया है। आप इसको ध्यान से देखेंगे, ये जेड है, x square y square z, फिर यहाँ पे आप लिखेंगे फिर वही सेवन एक्स स्क्वायर, जेड को बस बीच में ला दिया, वाई स्क्वायर है तो मल्टीप्लाई में क्या होता है कि उसमें इसका फर्क नहीं पड़ता है कि कौन आगे पीछे है। फिर हम इसको ऐसे कर लेंगे तो ये जो हो जाएगा ऑप्शन थर्ड राइट आंसर हो जाएगा। इसका मतलब क्या है इसको समझ लीजिए। मैंने अगर लिखा टू एक्स वाई और थ्री वाई एक्स, तो ये सजाती ही हुए, समान ही हुए, बस क्या हो रहा है ये एक्स वाई है और ये वाई एक्स है। मल्टीप्लाई में सिर्फ ऐसा होता है कि इसके क्रम पे प्रभाव नहीं पड़ता, इसके क्रम से, तो ये आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद आप हम लोग देख लेते हैं इसके आगे की चीज़ को। अब देखिए इसके विपरीत यहाँ पे क्वेश्चन थर्ड लिखा है, निम्नलिखित व्यंजकों में से विजातीय व्यंजक बताइए। काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में, हमेशा एक दो क्वेश्चन आएंगे इससे, इसलिए इसको ध्यान से देखिए। विजातीय मतलब कि सेम ना हो, जैसे देखिए यहाँ पे सेम हो जा रहा है, ये भी सेम हो जा रहा है, लेकिन ये विजातीय हो गया, यहाँ पे जेड है और जेड स्क्वायर है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे लिखा है विजातीय व्यंजक, यहाँ पे भी हमें बताना है, तो देखेंगे कि ये सेम हो जा रहा है, यहाँ पे ये भी सेम हो जा रहा है, लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे ये भी सेम हो जा रहा है क्योंकि यहाँ पे क्यूब है, इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक है, विजातीय व्यंजक इसमें से कोई नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पे देखिए ये क्रम सिर्फ बदला है, जो मैं आपको बता रहा था थ्री एक्स स्क्वायर वाई है, यहाँ पे वाई एक्स स्क्वायर कर दिया तो ये भी सेम है, क्यूब वाई जेड है और जेड वाई है तो ये भी सेम है और ये भी, ये भी सेम है, तो इसमें इनमें से कोई नहीं होगा। अब बात आती है, लिखा है कि छः और पी का योगफल क्या होगा। अगर मैं आपसे कहूं कि आपके पास दस रुपये हैं और मैंने आपको कुछ रुपए दे दिए, कुछ, तो क्या आप इसको सॉल्व कर पाएंगे? तो कुछ की जगह या तो कुछ लिख दीजिए या तो कोई संख्या लिख दीजिए। सेम उसी तरीके से छः और पी का योगफल क्या होगा, six plus P will be the right answer. जो चीज़ नहीं जोड़ी जा सकती उसको एज it is लिख देंगे, जो वैल्यू वहां पे दी गई है। अब यहाँ पे लिखा है x में से नौ घटाने पर प्राप्त क्या होगा, तो आप परेशान मत हो जाइएगा कि सर x में से नौ घटाएं कैसे, तो ये जो आप लिख दिए यही हो गया आपका आंसर। जैसा कि हमने बताया था कि जो आप लोगों को पहली क्लास में हम मैंने एक चीज़ बताई थी, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको आप ध्यान रखेंगे तो फ्यूचर में कभी भी नहीं भूलेंगे। जैसे ये देख रहे हैं, ये शाब्दिक कथन है, इसको हमें बीजी कथन में लिख दिया, मतलब Algebra एक्सप्रेशन में उसको हमने एक्सप्रेस कर दिया। अब देखिए इसके बाद जो अगला प्रश्न है, इसमें लिखा है निम्नलिखित व्यंजकों में से द्विपदी व्यंजक कौन से जिसमें दो पद हो। जैसे इसमें एक ही पद है तो ये नहीं है, इसमें देखिए दो पद हैं, two x y plus x हो रहा है, इसमें दो पद है ना, और इसमें तीन हो जा रहा है, एक्स अलग है वाई अलग है, क्योंकि प्लस लगा है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा आपका। उसके बाद आठवां आप देख लीजिए, निम्नलिखित व्यंजकों में से पदों की संख्या है, तो इसमें आप कहेंगे इसमें एक पद है, इसमें दो पद है। तो ये टर्म्स देखना है आप, ये तो बिल्कुल आसान है। अब लिखा है व्यंजकों x minus Y और x plus Y को जोड़िए। तो आपको जोड़ने के लिए क्या करना होगा, मैंने आपको बताया था कि x minus Y लिखा है, x plus Y लिखा है, तो जोड़ने के लिए चिन्ह कुछ भी नहीं बदलना है, आप इसको जोड़ दीजिए x और x। आप कंफ्यूज होइएगा तो आगे एक लिख लीजिएगा, तो इसको आप टू एक्स लिख पाएंगे। अब यहाँ पे देखिए y है, माइनस वाई है, प्लस वाई है, तो ये क्या हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। आप जीरो मतलब टू एक्स होगा। आप कहेंगे सर ये कैसे हुआ है, एक माइनस मतलब आप एक रुपये कर्ज में थे, आपने एक रुपये उस कर्ज को उतार दिया, हजार रुपये कर्ज में थे, आपने एक हजार रुपये उस कर्ज को उतार दिया, तो आपके अब ऊपर कोई कर्ज नहीं बचा। तो ऐसे कर्ज जो है ये एक अच्छा कंसेप्ट है इन माइनस की चीज़ों को समझने के लिए। अब यहाँ दसवें पे लिखा है कि इसको घटाइए। अब घटाना कैसे है, five x y minus y plus nine. फिर देखिए यहाँ पे हम एक्स वाई को एक्स वाई के नीचे लिखेंगे, जैसा सजाती की बात हमने किया था, और यहाँ पे प्लस एट लिखा है तो प्लस एट हम यहाँ लिखेंगे, बीच में कोई संख्या नहीं लिखेंगे, उससे कोई दिक्कत नहीं है, उससे आपको घबराना नहीं कि बीच में सर खाली क्यों है। अब यहाँ पे घटाना करना है तो घटाना के लिए मैंने आपको कंसेप्ट बताया था, हम इसको घटाएंगे तो आप ऐसे समझ लीजिए, अब घटाएंगे तो ये माइनस यहाँ आ जाएगा और ये जो प्लस का चिन्ह है ये माइनस में चेंज हो जाएगा। तो हम जो नए चिन्ह लगाए हैं इसके आधार पर इनको जोड़ेंगे और घटाएंगे। तो फाइव एक्स वाई में से एक्स वाई घटाएंगे तो फोर एक्स वाई हो जाएगा, और यहाँ कुछ नहीं है तो इसको एज it is उतार देंगे हम, कि यहाँ पे कुछ भी नहीं था तो हमने एज it is उतार दिया उसको। यहाँ माइनस वाई था ना, तो इसको जो y के आगे जो चिन्ह होता है, जो भी जिस संख्या के आगे चिन्ह होता है वही माना जाता है, उसके पीछे वाले चिन्ह से उसे मतलब नहीं होता है उतारते समय। यहाँ पे देखिए अब प्लस नाइन था, नौ में से हमने आठ घटा दिया क्योंकि अब ये वाले साइन से हम चीज़ों को काम करेंगे। अब बचेगा कितना, प्लस वन। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा four x y minus y plus one.
ये तरीका है आपका घटाने का, ये मैं आपको बता दिया हूँ। जब आप प्रैक्टिस करेंगे ऐसे क्वेश्चंस आप अपने क्लास फोर्थ फिफ्थ सिक्स, हालांकि सिक्स के बाद ही मिलेगा आपको, सिक्स की किसी भी कॉपी को, बुक को उठाइए, उसमें कोई भी अगर आपके घर में कोई पढ़ता हो सिक्स सेवन एट में, या नेट पे से कुछ क्वेश्चन लाइए, उसको सॉल्व करिए। यहाँ पे देखिए लिखा है टू, एक इलेवंथ क्वेश्चन है, व्यंजक है टू एक्स माइनस वाई में क्या जोड़ा जाए कि ये व्यंजक का मान पाँच सौ हो जाए, तो आप क्या जोड़ेंगे। तो यहाँ पे देखिए व्यंजक लिखा है टू एक्स माइनस वाई में क्या जोड़ा जाए कि व्यंजक का मान जो है वो 500 हो जाए। तो कुछ भी आप पी जोड़ के आप लिख दीजिए 500, ये आपका व्यंजक हो गया, ये व्यंजक है। अब इसमें क्या जोड़ा जाए, पी बराबर 500 hundred minus two x plus y. अब अगर इनकी वैल्यू हमें पता रहती तब हम इसको आसानी से सॉल्व कर लेते हैं। तो ये बेसिक चीज़ें थी और मैंने क्वेश्चन को सॉल्व करा दिया। आपके सिलेबस में इतना ही है, अगर इससे आगे रहता तो हम लोग और अभी मल्टीप्लिकेशन भी जानते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा लेवल उसका बढ़ जाता है। तो आई होप आपको ये क्लास में समझ में आया होगा कि जोड़ और घटाना करते समय किन बातों का ध्यान रखते हैं। जोड़ में कोई बात, जैसे हम लोग नॉर्मल एडिशन करते हैं संख्याओं को वैसे ही करते हैं, घटाते समय बस उनके चिन्हों को हमें उसके विपरीत कर देना होता है, और विपरीत करके जो चिन्ह होगा, चाहे जोड़ होगा तो जोड़ कर देंगे, घटाना होगा तो घटाना कर देंगे। तो ये आपको समझ में आया होगा। इसकी पीडीएफ आप लोगों को कुछ देर बाद टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, उसका लिंक आप सभी लोग जानते ही हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप आगे कोई और चैप्टर पढ़ना चाहते हैं, हालांकि मैं तो अपने मन से पढ़ाऊंगा ही, अगर आप फीडबैक देना चाहते हैं तो दें, उसके अकॉर्डिंग हम लोग आपको क्लासेस प्रोवाइड कराएंगे। इसमें कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप उस क्वेश्चंस को आप टेलीग्राम पे ग्रुप में भेज सकते हैं। अगर समय मिलेगा मैं या मेरी टीम में से कोई भी उसका सॉल्यूशन आप लोगों को दे देगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.